आशा करता हूं आप सब बहुत अच्छे होंगे। मेरा नाम है सिद्धांत अग्निहोत्री, Study Glows पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। Rajnath Singh जो हमारे defence minister हैं, उन्होंने ये कहा है कि पाकिस्तान में घुसकर मारेंगे। बहुत बड़ी बात बोली है, Pakistan mein ghus ke marenge statement ये पीएम मोदी का था। मैं आपको एग्जैक्ट उनके स्टेटमेंट बता देता हूं। मैंने कल एक लेक्चर लिया था, गार्जियन में एक रिपोर्ट छपी थी, ठीक है। तो गार्जियन में रिपोर्ट के हिसाब से भारत ने पाकिस्तान में तकरीबन 20 टारगेटेड किलिंग्स की है। तो अब उसकी बात करें तो यहाँ पे बोला है Rajnath Singh ने कि देखिए, भारत हमेशा से अच्छे रिश्ते चाहता था पाकिस्तान के साथ या जो भी हमारे पड़ोसी देश है। भारत ने कभी भी किसी देश को अटैक नहीं किया, भारत ने कभी भी किसी देश का एक इंच ऑक्यूपाई नहीं किया। लेकिन जो भारत को बार-बार टारगेट करते हैं आतंकवाद के थ्रू, उनको छोड़ा नहीं जाएगा। अगर कोई भी पाकिस्तान भारत में आएगा, भारत में हमला करेगा तो घर में घुस के मारेंगे और उनकी खैर नहीं। तो ये बहुत बड़ा स्टेटमेंट है दोस्तों। कैसे बहुत बड़ा स्टेटमेंट है? पहली बात, ये आया है defence minister के हवाले से, ठीक है। defence minister जो है ये कह रहे हैं कि पाकिस्तान में हम घुस के मारेंगे, रोक सको तो रोक लो। दूसरा पॉइंट, गार्जियन रिपोर्ट। गार्जियन जो एक यूके अखबार है, उसने कल एक रिपोर्ट छापी थी परसों। तो गार्जियन ने कहा था कि भारत टारगेटेड किलिंग्स जो है वो कर रहा है, राइट। भारत जो है तकरीबन 20 लोगों को उसने अभी तक पाकिस्तान में मरवा दिया है। 2019 से ये सब शुरू हुआ था। कल मैंने पूरा एक लेक्चर किया, ठीक है, आप उसको देखिए, बट मैं थोड़ा सा उसका जिस्ट दे देता हूं, तब आपको ये सिनेरियो समझ में आएगा। 2019 में जो है ये सब शुरू हुआ, 2 साल बने पूरा नेटवर्क बनाने में। भारत ने क्या किया, भारत ने पुलवामा अटैक के बाद, पुलवामा अटैक आपको याद ही होगा, उसके बाद फिर भारत ने तो सीधा अल्टीमेटम ही दे दिया था, पाकिस्तान की बैंड बज गई थी और हाथ जोड़े थे पाकिस्तान ने कि भाई हम कुछ भी कर देंगे, तो अभिनंदन को छोड़ दिया था उन्होंने एज अ गुड जेस्टर। तो यहां पे स्लीपर सेल्स, स्लीपर सेल हमने बताया था क्या होते हैं। स्लीपर सेल्स वो होते हैं जो आपके बीच में ही रहेंगे, लेकिन आपको पता नहीं चलेगा आतंकवादी है, और जब उनका काम होगा तो उनको एक्टिव कर दिया जाएगा, इसीलिए नाम ही बोला जाता है स्लीपर सेल्स, ठीक है ना। तो ये जो स्लीपर सेल है, इनकी मदद ली गई। यूएई, यूएई में रॉ ने इन स्लीपर सेल्स को तैनात किया, millions and millions of rupees दिए गए। पाकिस्तान में लोकल क्रिमिनल्स को पकड़ा, अफगानियों को पकड़ा और यह बोला कि जाओ, तुम्हारे पास वैसे भी पैसे नहीं, हम तुमको पैसे दे रहे हैं, और पाकिस्तान में आतंकवादी को मार के आ जाओ। अब ये 2-3 साल लगे, मतलब 2022 तक पूरा नेटवर्क बनाने में लग गए। लेकिन एक बार जब नेटवर्क बन गया तो हरदीप सिंह निज्जर हो गया, बशीर अहमद पीर हो गया, शाहिद लतीफ हो गया, अखुंड, जाहिद अखुंड हो गया, इन सबको ऐसी की तैसी कर दी। टोटल 20 किलिंग्स हुई हैं, ठीक है ना। तीसरा पॉइंट ये है कि यूएस, यूके और कनाडा, देखिए कनाडा के जस्टिन ट्रूडो ने अपनी पार्लियामेंट में पिछले सितंबर में ही बोला था कि भारत जो है वो टारगेटेड किलिंग्स करवा रहा है, ठीक है। भारत, जस्टिन ट्रूडो आपको पता है ना, खालिस्तानियों के दम पे चलते हैं, वहां पे खालिस्तानियों सरकार में खालिस्तानियों का हाथ है। मैंने कई बार लेक्चर किया है, बताया है कि किस तरीके से खालिस्तान जो है वहां पंजाब में जो मतलब पंजाब में तो पहुंचे ही पहुंचे, कनाडा पहुंच गया वो, कैसे वहां पे उसने पैर पसारे, ठीक है ना। तो यहां पे जस्टिन ट्रूडो ने कहा था कि खालिस्तान जो है आ, उसको तो सपोर्ट करते हैं, साथ ही साथ भारत ने टारगेटेड किलिंग्स करवाई हैं। अमेरिका की इंटेलिजेंस एजेंसी ने भी ये बोला था कि भारत ने टारगेटेड किलिंग्स करवाई हैं। यूके के तो अखबार नहीं बोल दिया और यूके के भी, तो ये सारी चीजें बोली गई हैं। भारत ने इसको डिनाई किया, भारत ने बोला बकवास है, फॉल्स क्लेम है, ये एंटी इंडिया प्रोपेगेंडा हो भी सकता है, एंटी इंडिया प्रोपेगेंडा है, बस आपको मार मरवा हो सकता है आप ही रहे हो, लेकिन नाम आप हम पे डाल रहे हो क्यों, हमसे लिंक है, तो ऐसा ये नहीं चलेगा, सबूत है तो सबूत दो, ये सब बकवास बात है, ठीक है ना। चौथा पॉइंट ये है कि हिपोक्रेसी। देखिए अमेरिका जो है हमारा कोई बहुत अच्छा, देखिए दोस्त सिर्फ तब तक होता है कोई जब तक उसके इंटरेस्ट है, ठीक है, वरना दोस्त नहीं है। भूटान जैसा दोस्त आपको नहीं मिलेगा, छोटा भाई है वो। लेकिन अमेरिका हमारा दोस्त, आप उस पर रिलाई नहीं कर सकते। अमेरिका की आपको जरूरत है और अमेरिका को हमारी जरूरत है, as simple as that. America की धरती से आतंकवाद ऑपरेट होता है, खालिस्तानी रेफरेंडम अमेरिका में होता है। अमेरिका क्या करता है? कुछ नहीं करता है। अमेरिका फ्रीडम ऑफ स्पीच बोल के अमेरिका और, और कनाडा को तो क्या ही बोले, अमेरिका और कनाडा और यूके भी फ्रीडम ऑफ स्पीच बोल के इसको टाल देते हैं। यूके में तो छठे हुए अपराधी जो बड़ा बड़ा स्कैम करके आते हैं वो लंदन में बैठे हुए हैं, आराम की जिंदगी, विजय माल्या, नीरव मोदी, ललित मोदी, ये सब जो है मस्त अमेरिका लंदन में जाके आराम की अपनी जिंदगी गुजार रहे हैं, है ना। तो आप इन देशों से, ये कैपिटलिस्ट नेशन है, इनको सिर्फ पैसा चाहिए, ये सब बेच देंगे, है ना। और इसमें बुराई इसलिए है क्योंकि ये भारत से लिंक है, भारत एंटी इंडिया एक्टिविटीज होती हैं वहां पे। जो भारतीय, अभी कल एक न्यूज आई कि एक इंडियन स्टूडेंट को मार दिया, कितने इंडियंस मरे हैं वहां पे, कितने स्टूडेंट्स को मार दिया, कितना डिस्क्रिमिनेशन हो रहा है, डिस्पाइट कि हम लोग कितनी उनकी इकोनॉमी चला रहे हैं, अमेरिका की बात है। तो आप ये उम्मीद नहीं कर सकते कि उनकी सरकार कुछ करेगी, ठीक है। अब यहां पे तीन पॉसिबिलिटी है, मैंने आपको कल भी बताया था। हो सकता है भारत ने मरवाया हो, रॉ, आईबी, एनआईए एक्टिव हो। दूसरी पॉसिबिलिटी हो सकती है कि आईएसआई जो है ना और वहां की आर्मी, जब कोई आतंकवादी उनके काम नहीं आता है तो उड़ा देते हैं वो कि भटाओ, क्योंकि आतंकवादियों को वहाँ पे वरमालाएँ पहनाई जाती हैं कि लो भैया पहनो, माला पहनो, मिठाई खाओ, पौश इलाके में उनको घर दिए जाते हैं, लेकिन वो तब तक जब तक वो उनके काम आ रहे हैं। जैसे सरकारी क्वार्टर्स होते हैं ना, वैसे ही उनको क्वार्टर्स दिए जाते हैं, ठीक है ना। तीसरा पॉइंट ये है कि आतंकवादी ही एक दूसरे को मार देते हैं। कंपटीशन आजकल भाई बहुत ज़्यादा है, तो इसलिए भी एक दूसरे में थोड़ी वॉर, कोल्ड वॉर टाइप की चलती है, तो आतंकवादी ही एक दूसरे को मार देते हैं। लेकिन पांचवा पॉइंट, पॉइंट जो भी है, ठीक है, हैप्पीनेस, बहुत खुश है हम, जो भी मरवा रहा है इनको, चाहे भारत मरवा रहा है चाहे कोई भी मरवा रहा है। ये रिपोर्ट में छपा था कि जब जमाल खशोगी को मारा गया था, केजीबी ने, आपको पता ही है, एम्बेसी में मार दिया था उस जर्नलिस्ट को, बहुत ही दुखद घटना थी। लेकिन भारत ने बोला था कि अगर इजराइल केजीबी जो है वो देश के बाहर जाके मार सकते हैं, पीएमओ। कल मैं एक इंटरव्यू, अच्छा चलो पहले कंप्लीट कर लेता हूँ, तो हम क्यों नहीं कर सकते। कल मैं एक इंटरव्यू देख रहा था, उसमें ये बताया था कि बीजेपी और कांग्रेस में फर्क क्या है। एक आईएएस ऑफिसर थे, उन्होंने दोनों सरकार के साथ काम किया, शायद सुभाष चंद्र गर्ग थे। तो उन्होंने कहा था कि जब कांग्रेस में हर मंत्री राजा था, ठीक है ना, every minister was a king, तो डिसेंट्रलाइजेशन बहुत ज्यादा था कांग्रेस में। डिसेंट्रलाइजेशन से होता क्या है कि छोटी-छोटी बातों के लिए भी, मतलब, इसमें, इसमें होता क्या है कि आ, काम रुक जाता है, काम में डिले होता है, तो बहुत ज्यादा डिले होता था क्योंकि आपको बहुत सारी परमिशंस लेनी पड़ती थी। बीजेपी में हर बात पीएमओ तक जाती है, प्राइम मिनिस्टर ऑफिस तक जाती है, तो यहाँ पे सेंट्रलाइजेशन है, एक तरीके से सेंट्रलाइज्ड है बीजेपी कि यहाँ बहुत डिले नहीं होता, लेकिन ये भी डेंजरस है, बहुत ज्यादा सेंट्रलाइजेशन की छोटी-छोटी बातों पे भी पीएमओ तक जाना पड़ता है, ये भी डेंजरस है, और बहुत ज्यादा डिसेंट्रलाइजेशन भी डेंजरस है। तो बैलेंस चाहिए, एक, एक बैलेंस चाहिए। तो यही पीएमओ ऑफिस में ये सारी बात हुई थी कि किस तरीके से हम आतंकियों को मारे, ऐसा गार्जियन की रिपोर्ट में छपा था। अब सच्चाई क्या है ये तो हमको पता नहीं, लेकिन हमारे लिए फायदा ये है कि अच्छा है वो मर रहे हैं। पाकिस्तान ऑक्यूपाइड कश्मीर की अगर बात करते हैं तो पीओके, ये ही आतंकवादी जो है ये मार के पीओके भाग जाते हैं। श्रीनगर से कितना दो घंटा भाई पीओके, कहीं कश्मीरी तो है पूरा, पाकिस्तान ने इलीगली इसको ऑक्यूपाई कर रखा है, तो ये बार बार मार के क्या करते हैं पीओके मतलब भाग जाते हैं। ये तो बड़ा बेकार सा लगता है। अब देखिए पाकिस्तान जो है वो ये कहता है कि हमने तो भाई देखो किया नहीं, वो तो कारगिल में जो उनके सोल्जर्स थे उनकी बॉडी उसने नहीं ली, अपने सोल्जर्स की बॉडी नहीं ली थी पाकिस्तान ने, आपको पता है, तो वो मार के भाग जाते हैं। तो अब यही बात है कि यहाँ पे भी अगर हम बात करते हैं आ, आ, ये इन चीजों की, तो पाकिस्तान कभी एक्सेप्ट ही नहीं करेगा, यही कि कभी एक्सेप्ट नहीं करेगा पब्लिक प्लेटफॉर्म पे कि भारत ने इनको मारा, क्यों? तब तो एक्सेप्ट करेगा कि आतंकवादी पाकिस्तान में है। तो ये तो दिमाग बहुत अच्छा लगा है कि चिट भी मेरी पट भी मेरी, कि पाकिस्तान कभी एक्सेप्ट करेगा नहीं कि भाई हमको यहाँ पे जो भारत घुस के मार के चला गया है, सर्जिकल स्ट्राइक इतनी बड़ी होगी, मूवी बन गई, तब तो वो उसने एक्सेप्ट नहीं की।
ठीक है, तो ये चीज है। आपको क्या लगता है मुझे कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। पता ये बहुत बड़ा इसलिए बयान है ना क्योंकि defence minister ने ही बोला है। खुश रहिए, पढ़ते रहिए। This is Siddhant Agnihotri signing off.